आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है हमारे पास the number of real solution of the equation five by seven whole square R H S में चल रहा minus x square plus two x minus three, ठीक है। तो ये आपके पास quadratic इक्वेशन बनेगी, इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। एल एच एस हो गया आपके पास twenty five upon forty nine equal minus x square plus two x minus three, ठीक है। आप ये फोर्टी नाइन को आर एच एस में लेके जाते हैं तो आपके पास ये बनता है twenty five equal to minus forty nine x square plus forty nine multiply करेंगे तो नाइन्टी एट आएगा, नाइन्टी एट एक्स हो जाएगा और ये माइनस में आपके पास वन फोर्टी सेवन हो जाएगा, ठीक है। आपने क्या किया, इसको एक तरफ लेकर आए तो forty nine x square minus ninety eight x, ठीक है, और ये जो कांस्टेंट है ये भी आपके पास एल एच एस में आएगा, है ना, तो ये कांस्टेंट एल एच एस में आएगा तो इसके साथ ऐड हो जाएगा, तो वन फोर्टी सेवन के साथ आप ट्वेंटी फाइव ऐड करके देख लें तो ये सिंपल प्लस में आएगा आपके पास, पीछे तो हो जाएगा ट्वेल्व का टू, फिर आगे वन रहेगा आप, है ना, तो फाइव और टू सेवन हो जाएगा ये, तो ये वन सेवेंटी टू हो जाएगा इक्वल टू जीरो। क्लियर। यहाँ से अगर आपके पास कुछ कॉमन आ रहा है तो आप कॉमन ले लें, फिर डिस्क्रिमिनेंट से हम पता लगा लेंगे कि यहाँ पर नंबर ऑफ रियल रूट्स आपके पास कैसे होंगे, ठीक है। तो 49 कॉमन आ सकता है क्या, देख लें आप एक बार। तो 49 से तो ये जो नंबर है पीछे वाला है ना, ये तो डिवाइड होगा नहीं आपके पास, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास ये जो quadratic इक्वेशन बन रही है ना, कॉमन तो कुछ आता हुआ ऐसे नजर आ नहीं रहा, तो सिंपल आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आपको तो रियल रूट्स के बारे में देखना है, तो वो किससे पता लगेगा, डिस्क्रिमिनेंट से पता लगेगा, ठीक है। तो डिस्क्रिमिनेंट के लिए आप सिंपल डी देख लें कि डी कैसा बनेगा। तो डी जो हमारे पास हुआ करता है ये होता है b square minus four a c, ठीक है। अगर आपके पास डिस्क्रिमिनेंट डी जो है वो greater than equal to zero होगा, ठीक है, तो रियल रूट्स आएंगे, और अगर लेस देन जीरो होगा तो उस केस में आपके पास इमेजनरी रूट्स आते हैं ना, और आपको number of real solution, number of real roots के बारे में पता करना। तो b square minus four a c की अगर हम बात करें, बी होता है आपके पास एक्स का कोफिशिएंट, तो माइनस नाइन्टी एट का स्क्वायर माइनस फोर, ए हमारे पास है यहाँ पर कितना फोर्टी नाइन, और सी हमारे पास है कितना वन सेवेंटी टू, ठीक है। तो ये जो नंबर्स आपके पास यहाँ पर आ रहे हैं, है ना, एक तो ये बी स्क्वायर कर लिया आपने, फोर कर लिया, ए कर लिया और सी जिसमें एक्स नहीं होता वो कर लिया। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे, देखो ये वैसे भी बहुत बड़ी वैल्यूज आने वाली पीछे वाली है ना, सॉल्व करने की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, ऐसे ही पता लग रहा है। डी जो है ये कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा, और डी नेगेटिव आएगा इसका मतलब आपके पास रूट्स कैसे आएंगे, आपके पास रूट जो है वो इमेजनरी आएंगे, मतलब रियल रूट्स नहीं आएंगे, ठीक है। तो number of real roots, number of real roots की अगर हम बात करें तो वो होने वाले हमारे पास यहाँ कितने, zero. Clear. Option number one is correct option.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।